प्यारे बच्चों, संस्कृत की इस कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम नौवें पाठ के बारे में पढ़ेंगे जिसका कि नाम है अविश्वस्ते न विश्वसेत। अविश्वस्ते ये सप्तमी का एक वचन है इसमें, अर्थात अविश्वासी पर, जिस पर हमें विश्वास ना हो उस पर न विश्वसेत विश्वास नहीं करना चाहिए। अर्थात जो अविश्वासी आदमी है या अविश्वासी व्यक्ति है, अविश्वासी प्राणी है, विश्वास न करने योग्य प्राणी है, उस पर विश्वास नहीं करना चाहिए। अब ऐसे कौन से व्यक्ति प्राणी होते हैं जिन पर विश्वास नहीं करना चाहिए? देखिए बेटा, हम समाज में रहते हैं और समाज में कई तरह के लोग होते हैं, तो उन्हें किस तरीके से पहचाना जाए कि अविश्वासी कौन है और विश्वास पात्र कौन है, इस पर एक छोटी सी कहानी के माध्यम से यहाँ पर इस पाठ को प्रस्तुत किया गया है। आइए इसको पढ़ते हैं। नवमः पाठः, नौवां पाठ, अविश्वस्ते न विश्वसेत, अविश्वासी पर विश्वास ना करें। यहाँ पर लिखा हुआ है, एकदा एकस्मिन वने, एक बार एक वन में, एकस्मिन वने सप्तमी का एक वचन है और एकदा अव्यय है, इसको आप नोट कर लेंगे ऐसी, एकस्मिन वने और ये एकदा ये अव्यय है, ठीक है। एक बार एक वन में एकः शृगालः, एक शृगाल, एक गीदड़, भोजनम प्राप्तुम, भोजन प्राप्त करने के लिए, प्राप्तुम में क्या है, प्र आप तुमुन, यहाँ पर लिखा हुआ साथ में देखें इसको, यहाँ प्राप्तुम लिखा गया है, आपको थोड़ा विजिबल नहीं होगा, प्र आप तुमुन। इतस्तता भ्रमति स्म, इधर उधर घूमता था। भ्रमति जो है यह लटलकार प्रथम पुरुष का एक वचन है और जब स्म इसके साथ जुड़ जाता है तो इसका अर्थ भूतकाल में हो जाता है, इसका मतलब बनता है घूमता था या घूम रहा था। एकदा अव्यय है, नोट करें एक बार फिर से। एक बार एक वन में एक गीदड़ भोजन पाने के लिए इधर उधर घूम रहा था। इसमें श्रृगालह जो है ये आप देखेंगे इस तरह से लिखा हुआ है, इसमें आ की मात्रा तीन बार लग गई है इसके साथ, ठीक है। इसको श्रृगाला ठीक करेंगे आप इसको पहले। अब आगे चलते हैं, अगला इसमें तदैव तभी सह मूषकाणाम समूहम दृष्ट्वा, वह चूहों के समूह को देख करके तान तदैव तभी सह वह कौन गीदड़ मूषकाणाम समूहम दृष्ट्वा चूहों के समूह को देख करके तान खादितुम चिंतयति, उनको खाने के बारे में सोचता है।
तस्य मूषक समूहस्य, उस मूस, मूषक समूह का राजा हृष्ट पुष्ट आसीत, जो राजा था उस मूषक समूह का वह हृष्ट पुष्ट था। अब यहाँ पे आप देखेंगे इसको, आपके पास यहाँ दिया हुआ खादितुम, खाद धातु से कौन सा प्रत्यय है? तुमुन प्रत्यय, खादितुम, ठीक है। फिर है हमारे पास चिंतयति में चिंत धातु है, दृष्टवा में दृष्ट धातु से क्त प्रत्यय है, तदेव में संधि छेद है, तदाधन एव। और हृष्ट पुष्ट में क्त प्रत्यय होता है, हर्ष और पुष्ट धातु से क्त प्रत्यय। और आसीत में हमारे पास क्या है? अस धातु लंग लकार प्रथम पुरुष का एक वचन। इन चीज़ों को आप नोट करेंगे, लिख लेंगे साथ साथ में, ठीक है। अब आगे चलते हैं। श्रृगालः मूषक समूहम अनुसरति। श्रृगाल माने गीदड़ क्या करता है? मूषक समूह का अनुसरण करता है, चूहों के उस समूह का अनुसरण करता है। आप देखें इसमें हमारे पास यदि कर्ता क्रिया देखी जाए तो क्या है? अनुसरती क्या है? क्रिया है। श्रृगाला क्या है? कर्ता। श्रृगाला कर्ता क्यों है? क्यों? क्योंकि अनुसरण करने वाला कौन है? श्रृगाल है, ठीक है, इसलिए वो करता है। और वो करता श्रृगाल है तो कर क्या रहा है? वो अनुसरण कर रहा है। तो अनुसरण करना क्या है? क्रिया अनुधन सरति, ठीक है, उपसर्ग अलग करके ऐसे इसका रूप लिखा जाएगा। तान मूषकान खादितुम इच्छन, उन चूहों को खाना चाहता हुआ, सह वह मूषकाणाम बिलस्य समीपम गच्छति, मूषकों के बिल के पास जाता है, चूहों के बिल के पास जाता है। खादितुम में खाद धातु से, ये हमारे पास खाद धातु ऐसे लिखेंगे, हलंत, ठीक है। खाद धातु से कौन सा प्रत्यय हमारे पास इसमें? तुमुन प्रत्यय है। तो तुमुन का जो न है वो हलंत होता है, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। खाद धन तुमुन, ठीक है, इसमें तुमुन प्रत्यय है, खाद धातु से तुमुन प्रत्यय। इच्छन जो है हमारे पास, इच्छन में क्या है? इच्छन में हमारे पास क्षत्रिय प्रत्यय है। ये जो इच्छन लिखा हुआ ना हमारे पास, इसमें क्षत्रिय प्रत्यय है। क्षत्रिय प्रत्यय आपने पढ़ा हुआ है, अन जिसका शेष रहता है, ठीक है। इच्छ धातु से क्षत्रिय प्रत्यय, उन्हें खाना चाहता हुआ वह मूषकों के बिल के पास गच्छति जाता है। गच्छति में गम धातु हमारे पास है यहाँ पर। अब आगे चलते हैं। तदैव सह, तभी वह मूषकाणाम समूहम, समूह को आ, नहीं क्षम्यताम, ये हमने ऊपर पढ़ लिया, इसको नोट करेंगे आप। यहाँ पे हमने एक चीज़ नोट करनी सिर्फ इसमें, हृष्टा पुष्टा पुष धातु, ठीक है, पुष धातु ऐसे लिखेंगे आप, श और पुष धातु से क्त प्रत्यय, वैसे ही हृष धातु से क्त प्रत्यय भी लिखेंगे आप इसमें, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम। सह शृगालः, वह गीदड़, किंचित चिंतयित्वा, कुछ सोच करके या कुछ सोचने के बाद, चिंतयित्वा में चिंत धातु से क्त्वा प्रत्यय है। मूषकाणाम बिलात बही, चूहों के बिल से बाहर, बिलात और बही को अंडरलाइन करेंगे क्योंकि बही के योग में कौन सी विभक्ति होती है हमारे पास? पंचमी, पंचमी बही योगे। सूर्यम प्रति, सूर्य के प्रति या सूर्य की ओर, उद्घाटितेन मुखेन तिष्ठति, खुले हुए मुख से बैठता है, अर्थात मुंह खोल करके सूर्य की ओर मुंह खोल करके बैठ जाता है, ठीक है। जब वो मूषक समूह को देखता है, उनको खाना चाहते हैं, उनके बिल के पास जाता है, तो क्या करता है, आ, कुछ सोचता है थोड़ी देर, और उसके बाद जैसे आपने पिक्चर में देखा क्या कर रहा है यहाँ पर, दो पैर धरती पर रखे, दो उठाए हुए हैं और सूर्य की ओर मुंह करके बैठा हुआ है, यानी कि तिष्ठति यानी कि खड़ा हो जाता है, स्थिर हो जाता है। अब सूर्यम प्रति, या इसको भी अंडरलाइन करेंगे आप, द्वितीया प्रतियोगे, ठीक है, द्वितीय विभक्ति प्रति के योग में यहाँ पर लगी हुई है, नोट कर लेंगे इसको, साथ साथ में नोट करते चलेंगे। अब आगे है अन्यस्मिन दिवसे, अगले दिन, अन्यस्मिन और दिवसे दोनों में क्या है आप देख रहे होंगे यहाँ पे, अन्यस्मिन सप्तमी एक वचन और दिवसे भी सप्तमी एक वचन, ठीक है, अर्थात अगले दिन। प्रातः सुबह मूषका शृगालम दृष्ट्वा, चूहे गीदड़ को देख करके, दृष्ट्वा में दृश्य धातु से क्त्वा प्रत्यय है, ठीक है। चकिताः भवन्ति, हैरान हो जाते हैं, दृश्य धातु से क्त्वा प्रत्यय, इसको नोट कर लें आप, ऐसे साथ साथ में नोट करते चलेंगे। दृश्य धातु से क्त्वा प्रत्यय लिख लेंगे इसको इस तरह से। अगले दिन चूहे गीदड़ को इस अवस्था में देख करके हैरान रह जाते हैं। मूषक राजा तम पृच्छति, चूहों का राजा उसे पूछता है, भवान एवं आप इस प्रकार किमर्थम स्थितः अस्ति, क्यों स्थित हैं, इस प्रकार से क्यों बैठे हुए हैं आप, कारण क्या है, कोई परेशानी है, बताएं। तो देखो किमर्थम में है किम धनार्थम, स्थिता में क्या है, स्था धातु है और प्रत्यय कौन सा है, क्त प्रत्यय, जो कि आपने कल पढ़ा था। स्था धातु से क्त प्रत्यय इसमें है हमारे पास। और किमर्थम में किम शब्द के साथ अर्थम प्रत्यय जुड़ा हुआ है, यानी कि मूल शब्द से अर्थम प्रत्यय जुड़ता है और जिसका अर्थ होता है के लिए। किमर्थम मने किस लिए, ठीक है, इसको भी नोट कर लें आप, इसलिए मैं साथ साथ में लिख रहा हूँ ताकि आपको समस्या कम हो। किम धन अर्थम, ठीक है, नोट करेंगे साथ साथ में कि आप इस प्रकार से क्यों स्थित हैं। शृगालः अवदत्, गीदड़ बोला, यदि हम च अहम चतुरः पादान, यदि मैं चारों पैरों को, पादान रामान की तरह द्वितीय का एक वचन, धरायाम स्थापयिष्यामि, धरती पर रख दूंगा, लृट् लकार, तदा तो अव्यय है, पृथ्वी अधः गमिष्यति, धरती नीचे धंस जाएगी, अतः इसलिए अहम एवं स्थितः अस्मि, मैं इस प्रकार बैठा हूँ। स्थिता में स्था धातु से कृत प्रत्यय, इसलिए कहता है कि मैं ऐसे बैठा हूँ, अगर मैंने चारों पैर नीचे रख दिए ना धरती पर तो क्या हो जाएगा, ये धरती धंस जाएगी। वो गीदड़ ऐसा कहता है। अन्य मूषका पृच्छति, दूसरा चूहा पूछता है, भवतः मुखम, कहता है चलो कोई बात नहीं, पैरों को आप रखेंगे धरती धंस जाएगी तो मैंने मान लिया। अब पूछता है भवतः आपका, मुखम मुख, सूर्यम प्रति सूर्य की ओर, किमर्थम अस्ति, किस लिए है, मुखम च और मुख, किमर्थम उद्घाटितम अस्ति, और मुंह खुला क्यों है। बोलता है आपका मुंह सूर्य की ओर क्यों है और खुला क्यों है। शृगालः वदति, गीदड़ कहता है, यहाँ शृगाला करता है, वदति क्रिया है। सूर्यम पूजयितुम, सूर्य की पूजा करने के लिए, पूजयितुम में पूज धातु से तुमुन प्रत्यय है। मम मुखम सूर्यम प्रति अस्ति, मेरा मुंह सूर्य की ओर है। सूर्यम प्रति द्वितीया प्रतियोगे अस्ति में अस धातु लंगलकार प्रथम पुरुष का एक वचन। वायुम च भक्षयितुम, और वायु को खाने के लिए, हवा को खाने के लिए क्या है, मेरा मुख जो है उद्घाटितम अस्ति, खुला हुआ है। भक्ष धातु से तुमुन प्रत्यय है यहाँ पर, भक्षयितुम, भक्ष धातु से तुमुन प्रत्यय। वायुम च भक्षयितुम उद्घाटितम अस्ति, और हवा खाने के लिए मेरा मुख खुला हुआ है। वायु एव मम भोजनम अस्ति, वायु ही मेरा भोजन है। ठीक है, कहता है मेरा भोजन क्या है, वायु। अब आगे पढ़ेंगे। मूषकाः तम शृगालम नत्वा, चूहे उस गीदड़ को प्रणाम करके, नत्वा में क्या है, नम धातु से कत्वा प्रत्यय है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये नत्वा का रूप प्रकृति प्रत्यय है, नत्वा नम धातु से कत्वा प्रत्यय। मूषका तम शृगालम नत्वा परस्परम वदंती, चूहे उस गीदड़ को प्रणाम करके आपस में बोलते हैं, यहाँ वदंती क्रिया है, मूषकाह करता है।
एषः शृगालः, यह गीदड़, कश्चन महात्मा एव, कोई महात्मा ही है। वयम प्रतिदिनम, हम हर रोज अत्र आगत्य, यहाँ आकर के अस्य सेवां कृत्वा, इसकी सेवा करके पुण्यम प्राप्स्यामः, पुण्य प्राप्त करेंगे। तो चूहे क्या कहते हैं, कोई बहुत बड़े पहुँचे हुए साधु महात्मा हैं तो रोज इनकी सेवा करेंगे हम आकर के यहाँ पर। देखिए अब यहाँ पे लिखा हुआ है आगत्य, आ उपसर्ग पूर्वक गम धातु से ल्यप प्रत्यय, आगत्य भी बनता है रूप और आगम्य भी बनता है। कृत्वा क्री धातु से क्त्वा प्रत्यय, प्राप्स्यामा लृट लकार है। ठीक है, अब मैंने ऊपर कहा था आपको मूषका तम शृगालम नत्वा परस्परम वदंती, चूहे उस गीदड़ को प्रणाम करके आपस में बोलते हैं। मैंने यहाँ कहा वदंती क्रिया है और मूषका करता है, तो यहाँ पर बोले श्रृगाला वो क्यों नहीं करता, क्यों? क्योंकि कर्ता में प्रथमा होती है, कारक चिन्ह पढ़ा है ना हमने, कर्ता ने कर्म को, तो जैसे रामः रामम, रामः रामौ रामाः, वैसे ही मूषकः मूषकौ मूषकाः, प्रथमा का बहुवचन, तो प्रथमा कर्तरी प्रथमा, कर्ता प्रथमा हुई तो मूषका कर्ता हुआ। श्रृगालम क्या है, रामम की तरह द्वितीय है, इसका अर्थ होता है गीदड़ को, को वाला कर्ता नहीं होता, पहले वाला कर्ता होता है मूषकाह। ठीक है, वदंती कौन बोलते हैं, चूहे बोलते, तो जो बोलते हैं वो कर्ता कहलाते हैं। मूषकाह प्रतिदिनम, चूहे हर रोज, तम शृगालम सेवितुम, उस गीदड़ की सेवा करने के लिए तत्र आगच्छन्ति स्म, वहां आते थे। तत्र अव्यय है, आते कौन थे, चूहे, तो कर्ता कौन हुए, चूहे, मूषकाह। आगच्छन्ति तीतांति लटलकार, लेकिन स्म जब जुड़ गया साथ में तो क्या बन गया इसका, भूतकाल बन गया इस स्म के जुड़ने की वजह से। ठीक है, जो स्म इसमें जुड़ गया ना, इस वजह से क्या हो गया, भूतकाल। आपने सेवंथ के पाठ एक में भी पढ़ा था। सेवितुम में क्या है, सेव धातु से तुमुन प्रत्यय है, इसको भी यहाँ लिखा है, आप इसको भी नोट करेंगे साथ साथ में। अगला है अवसरम च प्राप्य, और मौका पाकर, जब मैंने चूहे उसकी सेवा करने आते थे तो मौका पाकर के सधूर्त शृगालः, वह चालाक गीदड़, प्रतिदिनम एकम मूषकम खादति स्म, हर रोज एक चूहे को खा जाता था। प्राप्य में क्या है, प्र उपसर्ग पूर्वक आप धातु है, उससे ल्यप प्रत्यय जुड़ा हुआ है। ठीक है, धूर्त कहते हैं चालाक को। अब एकम मूषकम खाती स्म, एकम क्या है यहाँ पे, संख्यावाची विशेषण, किसका, मूषकम का। मूषकम में द्वितीय लगी हुई तो एकम में भी द्वितीय लग गई यहाँ पर। ठीक है, खाद्य समूह में खाद धातु है। आगे चलेंगे इसको नोट करने के साथ साथ।
केषुचित दिवसेषु, दोनों में सप्तमी एक वचन, कुछ दिनों में सह शृगालः, वह गीदड़ हृष्टा पुष्टा, हृष और पुष्ट धातु से क्त प्रत्यय, हृष्ट पुष्ट माने तगड़ा हो गया, अभवत हो गया, भूधातु लंगलकार प्रथम पुरुष एक वचन। अभवत क्रिया कर्ता कौन है? श्रृगाला। कौन हुआ था हृष्ट पुष्ट? श्रृगालः, इसलिए वो क्या है यहाँ पे करता है। इदम दृष्ट्वा, यह देख करके मूषकाः परस्परम, चूहे आपस में वार्तालापम कुर्वन्ति, बातचीत करते हैं। क्या बातचीत करते हैं, आगे इसके बारे में पढ़ते हैं। एषः मूषकः, क्षम्यताम, एकः मूषकः, एक चूहा, मूषक राजम प्रणम्य अवदत, एक चूहा मूषक राज को प्रणाम करके कहता है। अब यहाँ पे पहले देख लेंगे हम कि प्रणम्य क्या है। इसमें हमारे पास प्र उपसर्ग है और नम धातु है हमारे पास और ल्यप प्रत्यय है, क्योंकि ल्यप की पहचान है य, तो क्या बन गया ये? प्रणम्य, प्रनम ल्यप, नोट कर लिया। एक चूहा मूषक राज को प्रणाम करके बोला, महाराज सह शृगाला वायुम भक्षयित्वा, हे महाराज वह गीदड़ तो हवा खाकर अपि भी हृष्टा पुष्टा भवत, हृष्ट पुष्ट हो गया हवा खा के भी, भक्षयित्वा भक्ष धातु से क्त्वा प्रत्यय। परंतु अस्माकं संख्या न्यूना जाता, परंतु हमारी संख्या कम हो गई है। वयम शंकाशीलाः स्म, हमें संदेह हो रहा है, हमें शक हो रहा है, वो ये कहता है। अब आगे देखते हैं। मूषक राजा तान अवदत, चूहों का राजा उन्हें बोला, अहम अपि एवं चिंतयामि, मैं भी ऐसा ही सोचता हूँ। मम शंका शृगालस्य उपरि एव अस्ति, और मुझे भी शृगाल पर ही शक है, मेरी शंका भी गीदड़ पर ही है, यानी कि मुझे भी उस गीदड़ पर ही शक है। अहम अवश्यमेव अस्य कारणं ज्ञास्यामि, मैं जरूर ही इसका कारण जानूंगा। भवन्तः अधुना गच्छन्तु, अभी आप जाएं। ठीक है, भवन्तः क्या है यहाँ पे? कर्ता, आप सब, गच्छन्तु क्रिया, अधुना अभी, ये अव्यय है। अब आगे, अग्रिमे दिवसे, अगले दिन, योजनानुसारम, योजना के अनुसार, माने बनाई गई योजना के अनुसार, बनाए गए प्लान के अनुसार, सर्वे मूषकाः दूरम गच्छन्ति, सभी चूहे दूर चले जाते हैं। मूषक राजा तत्र एकाकी एव तिष्ठति, और चूहों का राजा वहाँ अकेला ही बैठा रहता है।
जब वो अकेला ही बैठा रहता है तो क्या होता है? इदम दृष्ट्वा, यह देख करके, दृष्ट धातु से क्त्वा प्रत्यय, शृगालः तम मूषकराजम प्रहरति, गीदड़ उस मूषकराज पर प्रहार करता है। वो देखता नहीं कि वो अकेला ही है यहाँ पे, तो उस पर अटैक करता है। और होता क्या है? सावधान मूषकराजः, पहले से ही अलर्ट, सावधान, चूहों का राजा, कूर्दित्वा, कूद करके, शृगालम प्रहरति, गीदड़ पर प्रहार कर देता है या करता है। कूर्दित्वा में हमारे पास क्या है? कूर्द धातु, कूर्द कहते हैं कूदने को, और कूर्द धातु से क्त्वा प्रत्यय यहाँ पर है, इसे भी नोट करेंगे साथ साथ में। कूर्द धातु से क्त्वा प्रत्यय। प्रहरति, प्रहरति में प्र उपसर्ग पूर्वक हर धातु, ठीक है, और फिर लट लकार प्रथम पुरुष का एक वचन, कूर्दित्वा प्रहरति। तदैव सर्वे मूषकाः तत्र आगच्छन्ति, तभी सभी चूहे वहाँ आते हैं या आ जाते हैं। शृगालम च आक्रम्य, और गीदड़ पर आक्रमण करके तीक्ष्ण दंतैः, तृतीय का बहुवचन है ये तीक्ष्ण दंतैः, प्रश्न बनेगा कई, तस्य नाशम कुर्वन्ति, उसका नाश कर देते हैं। अब आक्रम्य में क्या है, देखिए शब्द साफ साफ नजर आ रहे हैं, इसमें अक्षर आ है, क्रम है और य, माने आ उपसर्ग है, क्रम धातु है, म आधा it means हलंत करेंगे आप, आ प्लस क्रम प्लस ल्यप, ठीक है, आक्रम्य, आक्रमण करके अपने तीखे दांतों से उसका विनाश कर देते हैं। और इसलिए यहाँ पे क्या लिखा है, सत्यमेव कथ्यते, सच ही कहा है, अविश्वस्ते न विश्वसेत, अविश्वासी पर विश्वास नहीं करना चाहिए, अविश्वास पात्र पर जो विश्वास के लायक ना हो उस पर विश्वास कदापि नहीं करना चाहिए। अब इसके पश्चात हम इसका हिंदी लेखन कार्य करेंगे और अभ्यास कार्य भी करेंगे। इति ओम शम।